नमस्कार, जय हिंद साथियों। rpsc College Lecturer 7 जनवरी 2024, क्या ये अब परीक्षा हो पाएगी या नहीं हो पाएगी? अगर सरकार रिपीट होती तो ये 100% फिक्स था कि ये परीक्षा 7 जनवरी 2024 को ही होती, क्योंकि वो जिस सरकार ने वैकेंसी निकाली थी अगर वही सरकार स्टेट में आती तो उसके लिए पहली वरीयता यही थी जो उसने पहली पिछली जो विज्ञप्ति जो निकाली है उन्हें वो कंप्लीट करे। लेकिन अब सरकार चेंज हो चुकी है। अब सवाल ये है, क्या ये परीक्षा 7 जनवरी 2024 को ये हो सकती है या नहीं हो सकती? और दो तीन अभी सवाल भी चल रहे हैं, एक आरपीएससी से संबंधित भी चल रहा है कि आरपीएससी के जो सचिव है उसको भी बदला जाएगा, तो ये परीक्षा पर जो बादल है वो मंडरा रहे हैं या नहीं। और अगर हम स्टूडेंट्स की हम बात करते हैं तो स्टूडेंट्स के दिमाग में भी ये काफी के में चल रहा है कि सर ये परीक्षा जो है ये जनवरी में हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो मैं इससे ही संबंधित ज्यादा समय आपका बिल्कुल नहीं लूंगा, 2 या 3 मिनट के अंदर मैं ये सारी घटना आपको समझा देता हूं और फिर आपको ये लगने लगेगा कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। जी हाँ, हम बात करते हैं 7 जनवरी 2024 को परीक्षा की स्थिति क्या है, आरपीएससी में बदलाव की भी बातें चल रही हैं और नई सरकार, सारे मुद्दों पर हम बातें करने वाले हैं। जी हाँ, जब हम बात करते हैं 7 जनवरी 2024, इसका बिल्कुल भी ज्यादा समय नहीं है, 30 दिन का इसका समय है। और जो परीक्षा की जो तैयारियां होती है वो 15-20 दिन पहले बिल्कुल सेट कर ली जाती है। और हम अब नई सरकार की हम बातें करते हैं, अभी ये नई सरकार 2-3 दिन अभी शायद इसमें और भी लगे। हम बात करते हैं कि 10-12 तारीख तक का जो समय है वो मंत्रिमंडल के गठन में लग जाएगा, जहां तक पूरी संभावना ये है। और फिर जब इतना समय लग जाएगा तो उसके बाद ये सोचेगी कि आरपीएससी का जो चेयरमैन है, आरपीएससी के सचिव हैं जो, सॉरी, तो उसको हम बदलें या ना बदलें, हम उसमें क्या हम बदलाव करें, तो उसके बाद ये सोचेंगे। और जहां तक पूरी संभावना ये है कि इतने समय के बीच में जो आरपीएससी है, आरपीएससी अपनी पूरी तैयारी कर चुका होगा और आरपीएससी अपनी तैयारियों में लगा भी हुआ होगा। जी हाँ, क्योंकि अब परीक्षा का ज्यादा समय नहीं है। इसके बाद हम बात करते हैं, अब जो ये आरपीएससी में जो ये बदलाव करेंगे, ये बातें बिल्कुल चल रही है कि आरपीएससी के सचिव को ये बदला जाएगा, ये और कुछ सदस्यों को भी शायद जैसे भी प्लानिंग है। लेकिन एक बात ये भी फिक्स है, क्योंकि जो ये परीक्षा है ना 7 जनवरी की, ये इसका समय ज्यादा नहीं है, बिल्कुल भी इसका ज्यादा समय नहीं है। और इस सरकार के पास भी इसमें ज्यादा बदलाव करने का जो स्थिति है ना वो बहुत नाम मात्र की स्थिति है। तो इसलिए मैं आपके लिए आपको ये बता देता हूं, क्योंकि आपको जो तैयारी करनी है वो 7 जनवरी के अनुसार ही आपको तैयारियां करनी है। होने को तो कुछ भी हो सकता है, होने को कौन टाल सकता है, जी हाँ, लेकिन आपको तैयारी 7 जनवरी के अनुसार करनी है। जहां तक आपकी परीक्षा है, पूरी संभावना अभी तक ये है कि आपकी जो परीक्षा है वो 7 जनवरी को आपकी परीक्षा होगी। 10, 11, 12 तारीख को कुछ भी हो सकता है, वो एक अलग बात है, लेकिन अभी तक पूरी तैयारी ये है कि 7 जनवरी को आपकी परीक्षा होगी। और ये एक इतनी बड़ी परीक्षा है, आपके पास एक इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, आप इसको संदेह में आप इसे नहीं डाल सकते, हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। आपके लिए केवल एक ही ऑप्शन है कि यह परीक्षा आपकी हो पाएगी और आपको उसी अनुसार आपको तैयारी करनी है। जी हाँ, उसी अनुसार आपको तैयारी करनी है। बिल्कुल आपकी जो ये परीक्षा है आपकी हो पाएगी, उसी अनुसार आपको तैयारी करनी है। ये नहीं सोचना है कि हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। नहीं होने का आपके दिमाग में कोई सवाल ही पैदा नहीं होना चाहिए। आपको बस अपनी तैयारी पर ध्यान देना है और बाकी पंद्रह एक पंद्रह एक तारीख के आसपास, पंद्रह या बीस तारीख के आसपास लास्ट इसका निष्कर्ष आ जाएगा कि जो ये परीक्षा है ये हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, क्योंकि इस परीक्षा के लिए इस नई सरकार के पास ज्यादा समय नहीं है इसे टालने के लिए, क्योंकि 7 जनवरी बहुत नजदीक है। जी हाँ, और अभी सरकार, मुख्यमंत्री, फिर कैबिनेट मंत्री, तो अभी तो काफी इसकी जो प्रोसेस है वो काफी प्रोसेस है। तो उसके बाद फिर इसके बारे में ये सोचेगा और उस उस समय तक जहां तक जो ये आरपीएससी है ये अपना पूरा काम कर चुका होगा और जहां तक ये परीक्षा जो है ये परीक्षा तो आपकी हो पाएगी, इसकी संभावना पूरी यही है। तो आप सभी अपनी तैयारियों में लग जाए, किसी के बहकावे में बिल्कुल ना आए। जी हाँ, तो तैयारी में लगिए और होने को चाहे कुछ भी हो जाए वो एक अलग बात है, लेकिन इस समय केवल आपको तैयारी पर ध्यान देना है। तो ठीक दोस्तों, शुक्रिया, धन्यवाद और जय हिंद।